श्री कृष्ण कहते हैं, आलसी व्यक्ति कभी भी सफल नहीं हो सकता, जिसे अपने जीवन में ऐसो आराम प्यारा है, उसे मेहनत करना अच्छा नहीं लगता, भला वह व्यक्ति कैसे सफल हो सकता है, इसलिए अगर आपको कोई काम करना चाहते हैं, तो अभी से आलस्यत्याग अपने काम को कभी काल पर नहीं टालना चाहिए, क्योंकि वह व्यक्ति समय की महत्वकूर्णता ना समझ कर, उसे व्यर्थ में ही घबाता है, अंत में उसके पास कुछ करने के लिए समय नहीं बचता, किसी भी व्यक्ति के अपने जीवन में सफल ना होने के सबसे मुख्य का एक बार दानवीर कर्ण ने भगवान श्री कृष्ण से अपनी व्यथा सुनाई और कहा कि हे प्रभू, जब मैं पैदा हुआ, तब मेरी मान ने मुझे त्याग दिया, इसमें मेरा क्या अपराध था, द्रोणाचार्य ने मुझे शिक्षा देने से मना कर दिया, क्योंकि व जरा ध्यान से सुनो, जब मेरा जन्म हुआ तब मैं कारागार में था, और मैं पैदा होते ही मेरी मृत्यू, मेरा प्रतीक्षा कर रही थी जीस रात मेरा जन्म हुआ था, उस रात मुझे मेरे माबाप से अलग होना पड़ा जहां पहुँचकर मुझे हर वो एक काम करना पड़ा, जो एक गरीब परिवार में करना पड़ता है गायों का गोबर हाथ से उठाना जब मैं चल नहीं सकता था, तब मुझे पर प्राण घातक हमले किये गए मुझे मारने की बार-बार कोशिश की गई ना, मेरे पास बचपन में शिक्षा थी, ना ही महल था, ना कोई गुरुकुल था, ना कोई विशाल सेना थी लेकिन तब भी मेरे मामा मुझे उनका सबसे बड़ा शत्रू मानते थे, मेरा भी जीवन कई चुनौतियों से गुजरा है ये बात इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कि जीवन में कितनी बार अपमानित होना पड़ रहा है, पर यह महत्वपूर्ण है कि आप उस अपमान का जवाब कैसे दे रहे हैं आपके पास ग्यान है जिसका आप इस्तेमाल कर पा रहे हैं और इन सब चुनौतियों को पार करके कैसे आगे बढ़ते हैं ये बात सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, जब कुछ किताबों से ही सीखने को नहीं मिलता, कुछ मतलबी लोगों से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है, गलती उसी से होती है जो मेहनत से काम करता है निकम्बों की जिंदगी में तो दूसरों की बुराई खोजने में खत्म हो जाती है, इजज़त इनसान की नहीं होती, जरूरत की होती है जरूरत खत्म तो इजज़त खत्म, बोलना सीखे वरना जिंदगी भर सुनना पड़ेगा, आप भी उतना ही उड़े जहां से जमीन साफ दिखाई देती है सिर्फ वो लोग आपकी परवाह करते हैं, जो आपको तब भी सुन सकते हैं, जब आप चुप होते हैं चिंता उतनी करिए, जीतने में काम हो जाए, उतना नहीं की जिंदगी तमाम हो जाए आप अपने शब्दों को चाहे जितनी भी समझदारी से बोलिए, लेकिन सुनने वाला अपनी योग जिता और अपने मन के विचारों के अनुसार उसका मतलब निकालता है यकीन करो जो तुम्हें भूल चुका है वो भी याद करेगा, बस उसके मतलब के दिनाने दो कहानी जिंदगी की यही है कि इसमें मन्चाहा किरदार नहीं मिलता जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है, दूसरों के कंधों पर तो सिर्फ जनाजे उठाये जाते हैं आपकी मुस्कान आपके चेहरे पर भगवान के हस्ताक्षर है, उसे अपने आंसूँं से ढुलने या क्रोध से मिटने ना दे कोई भी व्यक्ती हमारा मित्र या शत्रू बन कर संसार में नहीं आता हमारा व्यवहार और शब्द ही लोगों को मित्र और शत्रू बनाता है जो व्यक्ती हर वक्त दुख का रोना रोता है, उसके द्वार पर खड़ा सुख बाहर से ही लोट जाता है जिसके पास उम्मीद और आस है वो जिन्दगी के हर इम्तिहान में पास है हर कोई अपना नहीं होता और यही सच है कितने अजीब हैं ये जमाने के लोग छोड़ कर जजबातों से खेलते हैं महान दिमाग विचारों की चर्चा करता है औस दिमाग घटनाओं की चर्चा करता है और छोटा दिमाग लोगों की चर्चा करते हैं अहंकार ना पालिये वक्त के समंदर में कई सिकंदर डूप गए इन पांच जगहों पर हमेशा चुप रही पहला जहां आपके शब्दों की कोई कीमत नहीं दूसरा जहां बोलने के बाद आपको पच्छतावा ना करना पड़े तीसरा अगर आपके बोलने से किसी का दिल दुखता है चौथा अगर आप गुस्से में हो क्योंकि गुस्से में इनसान विना सोचे समझे कुछ भी बोल देता है और पांचवा जहां आपकी समझदारी से कोई सुनने वाला ना हो किसी का कश्ट देखकर अगर तुम्हें भी कश्ट होता है तो समझ लेना तुम्हारी आत्मा में परमात्मा विराजमान है सिर्फ सुकून ढूंडिये जरूरतें कभी पूरी नहीं होती जिन्दगी में